बिना मावा, बिना चाशनी और बिना घी के एकदम मक्खन की तरह मुलायम और स्वादिष्ट मिठाई आज मैं बनाकर तैयार करूँगी। घर के ही सामान से ये मिठाई बनके तैयार हो जाती है। इसे किसी भी त्यौहार पे बना सकते हैं या जब हल्का फुल्का कुछ मीठा खाने की इच्छा हो तब भी बना सकते हैं। तो चलिए इस मक्खन की तरह मुलायम मिठाई को बनाना शुरू करती हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ और लो मीडियम फ्लेम पर रखी हूँ। इसमें सूजी डाल दे रही हूँ डेढ़ कप। सूजी मोटी वाली हो या बारीक वाली, कैसे भी हो दोनों चलेंगी। डेढ़ कप सूजी ली हूँ और इसे आठ नौ मिनट तक भूनेंगे लो मीडियम फ्लेम पर। इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और कलर भी चेंज ना हो। अपने घर की कोई कटोरी सेट कर लें मेजरमेंट के लिए, उसी कटोरी से सब सामान लेंगे तो बढ़िया बनेगा। जैसे मैं डेढ़ कप सूजी ली हूँ, आप कटोरी से लें तो डेढ़ कटोरी ले लें, आगे इसी हिसाब से सामान लेंगे चीनी वगैरह। तो धीमी आंच पर इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। अगर धीमी आंच पर भूनेंगे तो इसका कच्चापन ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल टेस्टी बनता है। जब हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब इसमें आधा कप सूखे नारियल का बुरादा डाल दें। आप चाहें तो सूखा गोला ले आकर ग्रेट करके डाल सकते हैं। सूजी के साथ हल्का सा भुन जाएगा। अब मैं गैस बंद कर दी हूँ क्योंकि हमारे सूजी में धीमी धीमी सी खुशबू आने लगी है, कलर भी चेंज हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। जब सूजी अच्छे तरीके से भुन जाए, इसमें प्यारी सी खुशबू आने लगे, तब इसमें घी या दूध की मलाई डाल दें। मैं आज घी से नहीं बना रही हूँ, दूध की मलाई डाल दे रही हूँ। तीन चम्मच दूध की मलाई डाली हूँ। जो घर में डेली दूध आता है ना, उसको उबाल कर ठंडा कर देंगे तो उसमें मलाई पड़ जाती है, वही मलाई इस्तेमाल कर रही हूँ। ताज़ी मलाई इस्तेमाल करेंगे तो बढ़िया टेस्ट आएगा। मलाई के साथ दो तीन मिनट तक और भूनूंगी, लगभग तीन मिनट तक बढ़िया से मलाई मिक्स हो जाए तो खुशबू आने लगती है, जैसे घी से आती है ना उसी तरीके से। तो इसमें आप मलाई और घी अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं सिर्फ तीन चम्मच मलाई इस्तेमाल करी हूँ। अच्छे तरीके से हमारी सूजी भुन गई है, बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। अब इसे मैं निकाल ले रही हूँ एक बर्तन में। यहाँ पर मैं आप सबको याद दिला दे रहा हूँ, अगर हमारी वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए, आपको लग रहा हो कि हमारे काम का है, कुछ सीखने को मिल रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ। और सेम कढ़ाई में एक कप दूध और एक चौथाई कप मिल्क पाउडर डाल दी हूँ। गैस अभी नहीं चलाई हूँ, ठंडे दूध में पहले इसे मिला लेंगे। पहले का उबला हुआ दूध है, रूम टेम्परेचर पर है, और ढाई सौ एम एल दूध ली हूँ। फुल फैट का दूध डालेंगे तो बहुत बेहतरीन स्वाद आएगा। इसमें मैं मिल्क पाउडर डाली हूँ, इससे मावा जैसे स्वाद आता है, बहुत ही बढ़िया मिठाई बनती है। ठंडे दूध में मिला लें, उसके बाद गैस ऑन कर लें। अब मैं गैस ऑन कर ली हूँ, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तब आगे दिखा रही हूँ।
जब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है तो मावा जैसे देखने में भी लगता है, स्वाद बहुत ही बेहतरीन आता है। इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। हमें भी तो पता चले कि हमारी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली हमसे कहाँ कहाँ से जुड़े हैं। आप लोग प्यारा प्यारा सा कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। अब आप देख पा रहे होंगे काफ़ी गाढ़ा हो गया दूध, मावा जैसे टेक्सचर आ गया है। उसके बाद गैस का फ्लेम एकदम लो कर लें, नहीं तो दूध गाढ़ा हो गया है, कढ़ाई के तले में पकड़ लेगा। गैस का फ्लेम लो करने के बाद जिस कप से मैं सूजी ली थी उसी कप से मैं चीनी ले ले रही हूँ। डेढ़ कप चीनी इस्तेमाल कर रही हूँ। मीठा अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा कप और डाल दी, डेढ़ कप चीनी हो गई। अपने घर के कोई भी एक कटोरी मेजरमेंट के लिए सेट कर लेंगे, उसी से सब सामान लेंगे तो मिठाई परफेक्ट बनेगी, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। वज़न करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ कटोरी से ले लें। तो चीनी को मेल्ट होने देंगे धीमी आंच पर, एक उबाल आ जाएगा, आप देख पा रहे होंगे। जब ऐसे चीनी मेल्ट हो जाए तो फिर से गैस का फ्लेम लो करके इसमें सारा सामान मिक्स कर देंगे। अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच छोटी इलायची के पाउडर डाल दी हूँ। आप चाहें तो केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वही डाल लें, जो टेस्ट आपको अच्छा लगता हो। तो अच्छे तरीके से मिलाकर गैस बंद कर दे रही हूँ। अब मैं भुनी हुई सूजी डाल दे रही हूँ, जिसमें आधा कप सूखे नारियल का बुरादा डालकर मैं तैयार करी थी। गैस बंद करके अच्छे तरीके से मिला लें इसे। अब गैस नहीं चलाएंगे, ये मिक्स जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा ना, बिल्कुल गाढ़ा होता जाएगा। सूजी है, सूजी बहुत ही दूध और पानी सोखती है, तो इसे पकाना नहीं है। अगर आप पका देंगे तो आपकी मिठाई बिल्कुल कड़ी हो जाएगी, खाने में अच्छी नहीं लगेगी। थोड़ा सा इसमें मैं बारीक कटा हुआ काजू और बादाम और किशमिश डाल दी हूँ। अपने इच्छा अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख पा रहे होंगे ये मिक्स गाढ़ा होता जा रहा है। इस बात का आप ध्यान दें, गैस नहीं चलानी है और सामान जिस हिसाब से मैं ली हूँ इसी हिसाब से लेंगे। गैस बंद करके सूजी को डालेंगे तो फिर से गैस नहीं चलानी पड़ेगी। बिल्कुल बढ़िया मिठाई आपकी बन के तैयार हो जाएगी। मक्खन की तरह मुंह में घुल जाएगी जब आप खाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनती है। मीठा तो अपने इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे चलाते जाएं लगातार ताकि इसका कलर भी अच्छा आ जाए। पाँच या छः मिनट लगता है, मिक्स काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। जब ऐसे गाढ़ा हो जाए ना तब इसे कवर करके छोड़ दें सात आठ मिनट के लिए। आप चाहें तो बीच में इसे चेक कर सकते हैं। अब छः सात मिनट हो गया है, लगभग सात मिनट के लिए मैं कवर करके छोड़ दी हूँ। ऐसा करने से सूजी एकदम फूल जाती है, एकदम सॉफ्ट और मक्खन की तरह मुलायम लड्डू बनेगा। आज मैं लड्डू बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे बर्फ़ी की तरह सेट कर सकते हैं, किसी थाली में फैला दें, बर्फ़ी की तरह भी ये सेट हो जाएगा।
तो ये मिक्स काफ़ी सूख गया है, थोड़ा ठंडा भी हो गया है। आप चेक करें, अगर ये लड्डू का शेप बढ़िया बन रहा है तो आप लड्डू का शेप दे लें। बर्फ़ी बनाना चाहें तो थाली में घी लगाकर इसे फैला दें। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो अपनी इच्छा अनुसार पीस काट लें बर्फ़ी के। लेकिन मैं आज लड्डू बनाऊंगी, ऐसे इसे मैश कर देंगे, बिल्कुल मक्खन की तरह मुलायम हो जाएगा। malai laddu बना रही हूँ, बहुत ही बढ़िया लड्डू बनेगा। इसमें चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना तो घी की ज़रूरत पड़ेगी। कम खर्च में बहुत ही बढ़िया मिठाई घर पे बन के तैयार हो जाती है। और ये कड़ा भी नहीं होगा। आप सोचेंगे ज़्यादा देर के लिए छोड़ देंगे तो फिर लड्डू का शेप नहीं दे पाएंगे। इसे आप चेक करें, जब बढ़िया से लड्डू गोल गोल बने ना तो बना लें, बिल्कुल बढ़िया लड्डू बनेगा। इसे आप कई महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होता है। तो मैं देख रही हूँ बढ़िया शेप बन रहा है कि नहीं। अभी गीला है इसलिए हाथ में चिपक रहा है। पाँच मिनट बाद और ये कड़ा हो जाएगा, तब हाथ में नहीं चिपकेगा। ऐसे गोल गोल लड्डू बनाकर मैं तैयार कर ले रही हूँ। अगर यह वीडियो आपको ज़रा सी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। अपना प्यारा प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें। तो ये देखिए मैं लड्डू बनाकर तैयार कर ले रही हूँ। एकदम नरम होता है खाने में, बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। तो हमारा लड्डू बनके तैयार हो गया है। आप इस तरीके से malai laddu कब बना रहे हैं? अगर बना रहे हो तो आपका लड्डू कैसे बना, अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। इसे कितना भी दिन तक रखे रहेंगे ऐसे ही नरम बना रहेगा, मक्खन की तरह, कड़ा नहीं होगा। एकदम सुपर सॉफ्ट लड्डू बना है। घर में बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। जैसे इसका malai laddu नाम है ना, वैसे ही मलाई की तरह नरम होता है। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। आपका लड्डू कैसे बना बताना ना भूलें प्लीज़।